नमस्कार, मैं हूँ ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत है, आए जर्खन के दिन भर की खबर जानते हैं आपकी योजना, आपकी सरकार, आपके द्वार में बनेंगे ग्रीन रासन काड जारखन में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कारकरम का सुभारम 12 अक्टूबर से होगा राजे की हेमंत सुरिन सरकार के तीन साल पूरे होने के उपलक्ष में इस कारकरम का आउजन किया रहा है बताया जा रहा है कि यह कारकरम दो चर्णों में आविजित किया जाएगा इसके तहद बारत से 22 अक्टूबर 2022 तक यह दूसरा चरण 1 से 14 नॉबर 2022 तक संचालित किया जाएगा आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कारकरम की शुरुआत होने पर पंचायत अस्तर पर सीवरों का आवजन कर राज सरकार की लोक कलियनकार योजनाओं को गिरामीनों के बीच रखा जाएगा साथ ही सिवीर में ही योजनाव का अधिका अधिक लाब आम जनों को दिया जाएगा ताकि कोई भी आहर्ता प्राप्त ब्यक्ति योजना के लाब से वन्चित नहीं रहे सरकार ने प्रत्मिक्ता उन पच्चायतों को अधिक देने का आदेश दिया है जहां पिछले साल किसी कारण वह सिवीर नहीं लगाया जा सका था रांची के दुरगाबाडी में सिंदूर खेला राइधानी रांची के में रोड इस्थी दुरगाबाडी में बुद्धवार को बिज्या दस्मिक मौके पर सिंदूर खेला का योजन किया गया जिसमें राइधानी राची सहीत आसपास के जीलों की महिलाओं ने सिर्कत की महिलाओं ने एक दूसरे को सिंदूर लगा कर बिजया दस्मी के मौके पर अपनी खुती जाईर की साथ ही माँ से सदा सुहागन रहने की कामना की दूर्गाबाडी में सिंदूर खेला में सिर्कत करने पहुंची महिलाओं ने कहा उन्हें दो वर्सों के बाद सिंदूर खेला में आने का मौका मिला है क्योंकि COVID-19 की वज़ा से हम सभी एक जूट नहीं हो पा रहे थे लेकिन इस वर्स माता राने की किर्पा से सिंदूर खेला कायोजन हो पाया है देव घर में नहीं होता है रावन का पुतला दहन बुद्धवार को पूरे देश में बिज्या दस्मी की धूम है हर जगह माता की आराधना की जा रही है साथ ही आज भी द्याजस्मी में हर जगर रावन का पुतला भी दहन किया जा रहा है लेकिन देवाधी देव महादेव की नगरी में रावन का पुतला दहन की परमपरा नहीं है यहां रावन के पुतले का दहन नहीं किया जाता है बैजनात धाम की पुरोही दूरलाव मिस्रा बताते हैं कि देश में आई सभी जगा रावन का दहन किया जाता है लेकिन देव घर में रावन का पुतला दहन नहीं किया जाता इसके पीछे का कार्णिया है कि रावन एक महान पंडित और ब्राम्हन थे वो सीव के सबसे बड़े भक्त थे रावन के दस मूंड थे जिसमें पाँच सास्तिक और सेस पाँज तमसिक जब कैलास से रावन बाबा बैदनात के जोतिस लिंग को लेकर आ रहे थे तो वे सात्विक कर्म था रावन की वज़ा से ही यहां देव घर में कामना लिंग बाबा बैदनात लाया गया लोहर्दगा में पूलिस जवानों ने किया समोहिक दुसकर्म जार्खन की लोहर्दगा जीले के सुद्रवर्ती नक्सल परहावी सेरे दांग थाना छेत्र में एक बिद्वा महिला के साथ समोहिक दुसकर्म का मामला परकास में आया है महिला गोगम भी हालत में इलाज के लिए बुद्धवार की अहले सुबा लोहर्दगा सुदर अस्पताल में भरती कराया गया फिलहाल महिला की स्थिती इस्थिर बनी हुई है महत्पून बाते आये कि इस घाटना में सेरे दाग पिकेट के दो जवानों पर दुसकर्म का आरोप लग रहा है हलाकि फिलहाल पुलिस मामले में दुसकर्म की घाटना होने की पोश्टी तो कर रही है परन्तु किसी जवान के इस घाटना में सामिल होने को लेकर पुलिस जाज के बाद ही किसी निसकर्थ पर पहुँचने की बात कर रही है महिला को देर रायत पहाडी छेजर से इलाज के लिए लाकर बुद्वार के अहले सुबा लोहरदा का सदर अस्पताल में भरती कराया गया है देवघर EMS में सेकरियोटि गार्ड के लिए UP में भरती देवघर EMS में सेकरियोटि गार्ड की भरती हो रही है इस भरती के लिए एकचुक अभियार्थियों को UP के मिर्जापूर बुलाया गया है वहाँ पर 6 से 8 अक्टूबर तक भरती पर करिया चलेगी देवघर एम्स के लिए यूपी में भरती परक्रिया को लेकर बीजेपी सांसर निसिकान दूबी ने सवाल खड़े किये है बीजेपी सांसर निसिकान दूबी ने ट्वीट कर लिखा है देवघर के गरीब बचों के साथ या अन्याय है मुख्य मंत्री हेमन सुरिन जी अपने अधिकारियों डीसी देवघर को ताकीत करे किया भरती देवघर में ही हो बीज़प्ती में लिखा गया है कि सवी अस्थानिय युवाओ को सुचित किया जाता है कि सेक्रिटी सुल्यूसन सर्विसेस में सेक्रिटी गाट की भरती दिनांग 6, 7 और 8 अक्टूबर को मिर्जापूर उतर परदेश में की जा रही है सबसे अन्रोध है कि वहाँ समय से पहुँच कर अपनी युगता को सुनिश्चीत करे सराय किला में CRPF जवाने नकसली को किया गिरफतार सराय किला जिले के कुचाई परखन अंतरगा सिमावर्ती जोबरो छेतर से केंद्रिय सुडक छाबल के जवानों ने भागपा मवादी संगठन के एक नकसली सलेम मुंडा उर्फ डिबा को गिरफतार किया है गिरफतार नकसली की निसान देही पर एक पिस्टल नकसली बैनर नकसली वर्दी समेत कई अने तमाम समान बरामत किये गा है गुपत सुजना के अधार पर CRPF की तरब से कुचाई के जोबरो और आसपास के छेतर में सर्च अप्रेशन चलाया गया था इस दोरान नकसली सलेम मुंडा ओर्फ डिबबा को लेरूंग गाओ के पास से गिरफतार किया गया गिरफतार नकसली सलेम मुंडा को नयाईक हिरासत में जेल भेज़ दिया गया है रेलवे प्लेटफर्म टिकट दाम तीन गुना तक बढ़ा ट्रेनों से सफर करने वालों के लिए बड़ी खबर है बतादे भारतिये रेलवे ने तेवहारों से पहले एक बढ़ फिट प्लेटफर्म टिकटो के दाम तीन गुना बढ़ाक कर रयात्रियों को बढ़ा जटका दिया है अब दिली के परमुक एस्टेशनों पर तेवहारों के सीजन में लोगों को तीन गुना कीमत पर प्लेटफर्म टिकट खरीदना होगा पहले जहां केवल दस रुपे में प्लेटफर्म टिकट मिलता था वहीं इसके लिए अब तीस रुपे कीमत चुकानी होगी रांची और जमसेदपूर की हवा होई खराब तेवहारों के इस सीजन में जहारकन के कई बड़े सहरों की हवा परदूसित हो गई है राइधानी राची और जमसेदपूर का परदूसन असर भी बढ़ा है पूरे जहरकन के अवसत यार क्वालिटी इंडेक्स भी देश के इंडेक्स से अधिक है सुमवार को जहरकन के अवसत यार क्वालिटी इंडेक्स 109 रिकोर्ड किया गया वहीं पूरे देश की अवसत यार क्वालिटी इंडेक्स 103 के आकड़े पर थी सुमवार को परदूसन का सत्र 162 तक पहुँच गया है देवगर में अब खराब मौशन में भी बिमानों की होगी लेंडिंग विजिबिलिटी काम होने से देवगर यारपोट में फलाइट के लेंडिंग नहीं हो पाने की समस्या से निजात दिलाने पर काम सुरू हो चुका है जहार रन्वे के फूर्वी छेतर में इंस्ट्रूमेंट लेंडिंग सिस्टम का सीविल वर्क चल रहा है इससे खराब मौसम में भी बिमानों के लेंडिंग की समस्या से चुटकारा मिल जाएगा देवगर यारपोट में इंस्ट्रूमेंट लेंडिंग सिस्टम नहीं होने से खराब मौसम के कारण अधिकतर बिमानों को डाइवर्ट कर दिया जाता है पहले फेज में इस्ट्रूमेंट लेंडिंग सिस्टम के कई अवस्याक इंप्लाइमेंट देवगर यारपोट आ चुके है अधिकतर इंप्लाइमेंट बेंगलोरू और दिली से मंगाये गए है दा हसंसकार में जा रहे यूवक की पलावू में सलक दुरगाटना में मौत पलावू के जपला देवरी मोखे पत परिश्थित सिव मंदीर के समीब बुद्धवार को दिन में करी 12 बजे एक बाइक अन्यंतरित होकर एक मकान की चार दिवारी से टकरा गई हादसे में एक बाइक सवार की मौत हो गई है दूसरा यूवक गंभी रूप से घायल हो गया मिरिता की पहचान बिहार के औरंगाबाद जीले के जमहोर थाना अंतरगत जमहोर गाओं के दिपक सर्मा के रूप में हुई है घायल यूवक औरंगाबाद निवासी राहुल सर्मा बताया जाता है जारखन में सभी विभागों में पर्मोसन पर रोक जारखन हाइकोर ने राज की सभी विभागों में दी जाने वाड़ी पदोनती पर रोक लगा दिया है अदालत ने इस मामले में कार्मिक विभाग और डिजीपी को जवाब दाखिल करने का भी निर्देश दिया है। अर्थी पुलिस विभाग में A.S.I है। गर में सुवर है माकान, मालिक, पंकच, गीरी एवं उनके चार बच्चे मलबे में दब गए। हाथसा मंगलवार एक गारा बजे रात का हुआ है। हला सुन कर पडोश के गरामी जुटे एवं मलबे से नीचे से सभी लोगों को बाहर निकाला गया। यदि आप चनल पर नहीं होते चनल को सब्सक्राइब कर बहुल का बेल एक अंद बएए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर आप दोस्तों को साथ से एर करना ना भूले। साथ साथ आप हमें कुमेंट बक्स में अपना फीड़ो एक अवस्य दे। थैंक्यू। ह साथ स्रमने में और सब्सक्राइब को एक अर्वस्का और मुगवश्